असलाम अलेकम आपके साथ आज का जो डॉलर का और याल का रेट है मुष्टरी बैंकों का जो एक्सचेंज रेट है वो शेयर कर दूगा मैं सबसे पहले हम डॉलर के मतलगी बात करें है सब्सक्राइब करेंट में अभी 300 के करीब है जाएं कि 202 रुपए से लेकर 310 रुपए तक अराउंड में ठीक है यार यह उपन मार्केट में 310 होगा स्टेट बैंक का रेटन है वो 280 रुपए कुछ पैसे था बरहल आपको अगर रिया रेट के मतलग बतादू आज के एक्सचेंज रेट के मतलग पाकिस्तानी रुपए के हिसाब से तो 60 रुपए दो पैसे आज का रेट हो चुका है जी और इंडिया 22 प्लस में मंगला दशी पैसे से लेकर 77 रुपए अरौंड में आपको पाकिस्तान में पी रेट बिलेगा हां कुछ ऐसे जिले भी बोल सकता हूं शहर तो नहीं बोल सकता जहां पर 80 रुपए अरौंड में भी बिल रहा है जो खासकर हज़ पर जाने वाले भाई जाहरी नहीं जाहरीन है उनके रूपए नवे पैसे हो चुका है 10, 17 और 23 रियाल इनकी फिस होती है S.T.C. पर की बात करें तो इनका आज का रेट 75 रूपए 32 पैसे 10, 17 और 23 रियाल इनकी फिस होती है अगर इनकी मुबायल एप से आप पैसे बेचते हैं राजी बैंक की तो सिर्फ 10 रियाल काटे जाते हैं और आप बाहसानी तरीके से अपने रूप में बैठे बाहसानी तरीके से पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं पर शर्ते के आपके A.T.M. में सेलरी बगरा आती हो तो तहवीद राजी की बात करें सोरी तहवीद राजी की बात करें तो इनका आज का रेट 75 रूप 350 पैसे 10 17 और 23 रियाल इनके भीफीज है अगर मनिकरम की बात करें इनका आज का रेट 85 पैसे है 10 17 और 23 रियाल इनके भीफीज होती है और टैलिमनी यानि के A and B बेंक की अगर बात करें तो इनका आज का रेड़ 75 रूपए 37 पैसे 10, 17 और 23 रियाल इनकी भी फीज होती है अगर हम इंजार्ज बेंक से पैसे बेजना चार रहती हैं ओवराल तमाम बेंकों के हिसाब से बात करें तो 75 रूपए प्लस में इस वक्त रेड़ चल रहा है हाँ पिछले दो-तीन दिन में कुछ डॉलर नहीं किया जिसकी वज़से चंद पैसों का फर्क पड़ा है लेकिन आने वाले दिनों के अगर बात करें तो मुझे लगता है रहारेट मजीद उपर जाईदा